नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मुफ्त की रेवड़ी कल्चर को लेकर भारतीय जनता पार्टी के नेता मनजिंदर सिरसा ने Arvind Kejriwal के ऊपर साधा है निशाना। आपको बता दें कि मनजिंदर सिंह सिरसा ने अपने Twitter पर एक वीडियो डालकर Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को टारगेट करते हुए कहा है कि जिस तरीके से चारे घोटाले में लालू यादव गए थे जेल के अंदर, वैसे ही Arvind Kejriwal को एक दिन कोर्ट डालेगी जेल में। जी हाँ, ये जिस तरीके से फ्री की रेवड़ियां यानी कि मुफ्त का जो कल्चर आज Delhi में चला रखा है Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने, इसी को लेकर लगातार अब भारतीय जनता पार्टी लगातार हमलावर है aam aadmi party सरकार के ऊपर। और इसी कड़ी में मनजिंदर सिंह सिरसा ने साधा है Delhi के मुख्यमंत्री के ऊपर निशाना। और इसी के साथ उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा है कि Arvind Kejriwal सबसे बड़े झूठे हैं, वो मासूम चेहरे के साथ बहुत बड़ा फ्रॉड करते हैं। और इसी के साथ मनजिंदर सिंह सिरसा ने कहा कि मुफ्तखोरी के नाम पर उन्होंने अपने पूंजीपति मित्रों को करोड़ रुपए का लाभ पहुंचाया है। और इसी के साथ जिस तरीके से Arvind Kejriwal लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भारतीय जनता पार्टी का बिना नाम लिए अभी कुछ दिन पहले लगा रहे थे एलिगेशन कि हम अगर Delhi में लोगों को फ्री सुविधाएं दे रहे हैं, अगर हम फ्री बिजली, फ्री पानी और तमाम चीजों को फ्री दे रहे हैं, तो आज हमें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। और इसी के साथ अपने मित्रों के एक लाख करोड़ रुपए के कर्जे माफ किए हैं उन्होंने। इस तरीके की बात की गई थी Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की तरफ से, जिसका जवाब भी मांगा गया है आज मनजिंदर सिंह सिरसा की तरफ से अपने इस वीडियो में जो उन्होंने Twitter पर पोस्ट किया है, जिस पर इनकी तरफ से यानी कि जिस पर सिरसा की तरफ से पूछा गया है कि Arvind Kejriwal अगर एक बार भी नाम लेकर बोलें कि आखिरकार किसका पैसा माफ किया गया है, और इसी के साथ Arvind Kejriwal की पॉलिसियों को लेकर पोल खोली गई है मनजिंदर सिंह सिरसा की तरफ से, जिस पर एक तरफ उन्होंने मुफ्त की रेवड़ियों का जो कल्चर है उसको लेकर निशाना साधा है Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के ऊपर। और वहीं ये इन चीजों का भी जिक्र किया गया है कि किस तरीके से जो आज पॉलिसी है यानी कि एंटी करप्शन ब्रांच की तरफ से भी तमाम जो बड़े खुलासे हैं अमानतुल्लाह खान को लेकर हो रहे हैं, उन्होंने भी वक्फ बोर्ड से हटाने की बात कही है अमानतुल्लाह खान को। तो वहीं दूसरी तरफ लिकर पॉलिसी को लेकर भी सिरसा ने साधा है Delhi की सरकार के ऊपर सवाल और कहा है कि जिस तरीके से बार-बार पर Delhi के मुख्यमंत्री हर एक मुद्दे को लेकर, हर एक छोटी चीज को लेकर आज सोशल मीडिया पर कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, कभी Modi सरकार के ऊपर हमला बोलते हैं, ये सिर्फ इसीलिए है क्योंकि जिस तरीके से लीकर पॉलिसी में खुलासे हो रहे हैं और किस तरीके से लाइसेंस बांटे गए हैं Delhi सरकार की तरफ से, इस पूरे घोटाले में manish sisodia को बचाने का प्रयास कर रहे हैं Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal.
अगर इसी तरीके से चीजें चलती रही तो एक दिन manish sisodia जेल में जाएंगे और अगर manish sisodia जेल में गए तो arvind kejriwal के खुलेंगे काफी ज्यादा तार और इसीलिए arvind kejriwal बचाने की कोशिश कर रहे हैं Delhi के डिप्टी CM यानी कि उप मुख्यमंत्री manish sisodia को लिकर पॉलिसी को लेकर। जी हां, इन तमाम चीजों को लेकर निशाना साधा गया है आज भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, जिस तरीके के बयान आज सामने आ रहे हैं मनजिंदर सिंह सिरसा के। और वहीं हम आपको बता दें कि इतना ही नहीं कि सिर्फ मनजिंदर सिंह सिरसा ने सवाल किए हैं या फिर निशाना साधा है Delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal पर। इसी के साथ ही गौतम गंभीर ने भी एक ट्वीट को रीट्वीट करते हुए यानी कि मनी Delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को रीट्वीट करते हुए गौतम गंभीर ने भी निशाना साधा है arvind kejriwal के ऊपर और कहा है कि वाह क्या कलयुग है, जनता के हजारों करोड़ रुपए अपनी सूरत पर निछार करने वाला भी प्रवचन दे रहा है। इस तरीके की बातों को कहा गया है Delhi के मुख्यमंत्री के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। और इसी के साथ हम आपको ये भी बता दें कि आज जो मुद्दा सोशल मीडिया से लेकर सड़कों पर लेकर गरमाया हुआ है कि किस तरीके से arvind kejriwal की जो सरकार है वो रेसलर दिव्या काकरान को उनका जिस तरीके से वो जीत ही उन्होंने मेडल लिया और वो Delhi में रहती हैं और उनको भी कोई पैसा नहीं दिया गया Delhi सरकार की तरफ से, जिसको लेकर उन्होंने तमाम खुलासे भी किए थे कल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर। उस पर भी aam aadmi party के विधायक सौरभ भारद्वाज का बयान सामने आया, सफाई सामने आई। तरीके से उन्होंने कहा कि Delhi के प्लेयर है वो Delhi में रहती हैं पर उन्होंने Delhi के लिए नहीं खेला है 2017 से 2017 के बाद। और इसी के साथ उन्होंने की इसी के साथ उन्होंने कहा कि CM यानी कि arvind kejriwal ने उन्हें 2018 में बुलाया था, हम उनका सम्मान करते हैं, पर वो Delhi के लिए नहीं खेलती, वो उत्तर प्रदेश की है, इसीलिए पर वो Delhi में रहती हैं तो हम उन्हें पैसा नहीं दे रहे हैं। इस तरीके की बातों का जिक्र किया गया है। दिव्या काकरान जो रेसलर है उनका जिस तरीके से आज मुद्दा गरमाया हुआ है उसको लेकर भी ये सफाई दी गई है aam aadmi party के विधायक सौरभ भारद्वाज को लेकर। और आज इन मुद्दों को लेकर भी लगातार निशाना साधा जा रहा है aam aadmi party सरकार के ऊपर। जिस तरीके से मुद्दे को फिराने की बात की गई है सौरभ भारद्वाज की तरफ से कि वो Delhi में सिर्फ रहती हैं, Delhi के लिए खेली नहीं है, वो तो उत्तर प्रदेश की है, तो इसी पर आज लोग जो है वो Delhi की सरकार पे ऊपर निशाना साधते हुए कह रहे हैं तो बजरंग पुनिया को पैसे क्यों दिए, वो भी तो हरियाणा के हैं, हरियाणा को रिप्रेजेंट करते हैं, तो फिर उनके लिए arvind kejriwal क्यों पैसे देने गए थे। तो वहीं जो तमाम लोग हैं आज वो arvind kejriwal की दोहरी पॉलिसी यानी कि दोहरी राजनीति और दोहरे मापदंड को लेकर लगातार निशाना साध रहे हैं सोशल मीडिया पर कि जहां एक तरफ रेसलर दिव्या काकरान को देने के लिए aam aadmi party सरकार के ऊपर पास पैसे नहीं है। पर वही किस तरीके से Arvind Kejriwal उत्तर प्रदेश के दादरी में और था अखलाक, जब जब उसकी मृत्यु हो गई थी तो उसे किस तरीके से Arvind Kejriwal भाग कर पैसे देने गए थे उत्तर प्रदेश के दादरी, वो भी एक करोड़ रुपया। और उसके बाद ही तमाम इस तरीके के मुद्दे देखने के लिए सामने आए हैं कि कैसे Arvind Kejriwal ने पैसा बांटा है। पर आज अगर किसी एथलीट की बात आती है तो यही Arvind Kejriwal पैसे नहीं देते हैं उन लोगों के लिए जो कि Delhi में रहते हैं, देश का नाम रोशन करते हैं और किसी स्पोर्ट्स में हिस्सा लेते हैं। यानी कि कहीं ना कहीं खिलाड़ियों का मनोबल तोड़ने का काम आज Delhi की सरकार की तरफ से किया जा रहा है और इसी तरीके की चीजें आज हमें सोशल मीडिया पर देखने के लिए मिल रही है aam aadmi party सरकार के खिलाफ। खैर, इसी के साथ अगर हम बात करें कि ये जो गुस्सा है आज Arvind Kejriwal के मुफ्त के कल्चर को लेकर, मुफ्त की जो रेवड़ियों का कल्चर है, ये मामला अब Supreme Court में चल रहा है, जिसमें Supreme Court में अब 17 तारीख को फिर से एक बार इस पूरे मुद्दे पर सुनवाई होनी है, जिसको लेकर अब भारतीय जनता पार्टी लगातार हमलावर है Delhi की सरकार के ऊपर। जिस तरीके से Delhi में मुफ्त की रेवड़ियों का कल्चर आज Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने बनाया है। जब Delhi में चुनाव 2020 में हुए थे, उससे पहले भी फ्री बिजली फ्री पानी के इस तरीके से चुनावी वादे किए गए थे Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की तरफ से, और वहीं इसी तरीके से सरकार बनाई गई है Punjab में। और आज Punjab किस तरीके से 3 लाख करोड़ से भी ज्यादा कर्जे में दब चुका है, ये बात किसी से छुपी नहीं है। और इसीलिए वहां के मुख्यमंत्री भी अब देश के प्रधानमंत्री, देश की केंद्र सरकार से लगातार गुहार लगा रहे हैं कि उन्हें एक साल में यानी कि 2 वर्षों के लिए और हर प्रत्येक वर्ष उन्हें 50,000 करोड़ रुपए दिए जाएं। और वहीं अब गुजरात में जो आने वाले हैं विधानसभा के चुनाव, वहां पर भी Arvind Kejriwal अब इसी तरीके के चुनावी वादे कर रहे हैं। और आपको बता दें कि जहां Arvind Kejriwal अपनी सरकार को बनाने के लिए लगातार वादे कर रहे हैं, फ्री का लॉलीपॉप दिखा रहे हैं, चुनावी वादे, मुफ्त की रेवड़ियों का बांटने का काम कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Supreme Court में इसी चुनावी वादों के खिलाफ यानी कि मुफ्त की रेवड़ियों के खिलाफ पहले ही जनहित याचिका लग चुकी है Supreme Court में, जिस पर कल सुनवाई करते हुए Supreme Court ने भी इस मुद्दे पर गंभीरता दिखाई थी। और Supreme Court ने कहा था कि कुछ लोग समझते हैं कि ये मुद्दा गंभीर नहीं है, ये पर ये बहुत ज्यादा बड़ी समस्या है, क्योंकि मुफ्त की जो रेवड़ियां हैं और जो कल्चर है, इससे काफी ज्यादा देश की अर्थव्यवस्था को नुकसान हो रहा है और इसीलिए इन चीजों पर रोक लगनी चाहिए। और इसी के साथ Arvind Kejriwal की सरकार की तरफ से प्रेजेंट वकील अभिषेक मनु सिंघवी और Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal भी कई बार इन चीजों का जिक्र कर चुके हैं। और उनकी तरफ से भी कहा गया कि मुफ्त की रेवड़ियां और लोगों की मदद करने में यानी कि कल्याणकारी योजनाओं में फर्क होता है, तो इस पर भी Supreme Court ने विचार करने के लिए कहा है और कहा है कि इस पर भी एक कमेटी का गठन किया जाएगा जो कि पता लगाएगी कि कौन सी योजनाएं कल्याणकारी हैं और कौन सी हैं मुफ्त की रेवड़ियां बांटने वाली योजनाएं, जिनसे देश की अर्थव्यवस्था और देश के टैक्स पेयर के पैसे का हो रहा है नुकसान, जिससे राज्य सरकारों के रेवेन्यू पर भी पड़ रहा है बहुत बड़ा प्रभाव। जी हाँ, ये याचिका लगाई गई है Supreme Court में, जिसमें ये तक कहा गया है कि जो पार्टियां मुफ्त की रेवड़ियां या फिर चुनावी वादे करती हैं उनकी मान्यता रद्द होनी चाहिए। ये जनहित याचिका लगाई गई है Supreme Court में और आज भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से लगातार निशाना साध रही है aam aadmi party सरकार के ऊपर, क्योंकि पहले ही Delhi के स्वास्थ्य मंत्री जेल में है मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में, और वहीं अब शराब नीति को लेकर लगातार जांच का जो दायरा वो बढ़ता जा रहा है manish sisodia को लेकर, और इसी को लेकर आज भारतीय जनता पार्टी लगातार निशाना साध रही है Delhi की सरकार के ऊपर। और इसी पर BJP का कहना है कि manish sisodia को बचाने के लिए Arvind kejriwal आए दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और इसी पर उनका ये भी कहना है कि लालू यादव जिस तरीके से चारे के घोटाले में जेल के अंदर गए थे, एक दिन कोर्ट भी Arvind kejriwal को इसी तरीके से जेल भेजेगी। खैर, इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।